Hello and welcome back to my channel. बात करेंगे इस वीडियो में ADANI GREEN ENERGY लिमिटेड के बारे में। ह्यूज फॉल ऑलरेडी दिखा चुका है और अपने 52 वीक्स के लो के नियर है। पहले भी लो पे ही चल रहा था, लेकिन अब तो भाई बैंड बज चुकी है ADANI GREEN ENERGY की बुरी तरीके से। स्टॉक प्राइस का दिखाऊँगा कहाँ से लेकर के कहाँ तक आ चुका है। लोगों का लाखों डूब चुका है अडानी ग्रीन में, अडानी ट्रांसमिशन में, अडानी टोटल गैस में और कुछ हद तक बिलमार और पावर में भी। कहाँ चार सौ रुपये के ऊपर का स्टॉक अडानी पावर एक सौ बत्तीस तैंतीस रुपये पर वापस आ चुका है। ये देखिए अडानी पावर एक सौ पचपन रुपये पर चल रहा है। कल पाँच परसेंट के अपर सर्किट में था, वरना एक सौ चालीस रुपये के आसपास भी स्टॉक, एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का आई थिंक होना चाहिए स्टॉक। अडानी ट्रांसमिशन में तो अभी भी लोअर सर्किट में और चार हज़ार का स्टॉक नौ सौ बीस रुपये पे अभी ट्रेड कर रहा है। अडानी पोर्ट में इतना गिरावट देखने को नहीं मिली क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है। तो यही होता है, जो कंपनियाँ फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग होती हैं उनमें बड़ी गिरावट नहीं आती है। जो वनरेबल होती हैं, जिनका लेवरेज बहुत हाई होता है, जैसे अडानी ग्रीन का लेवरेज बहुत हाई है, अभी मैं आपको दिखाऊँगा, और अडानी पोर्ट का लेवरेज बहुत कम है। तो ये कंपेरेटिव भी थोड़ा कीजिए कि, और इसीलिए हमेशा रहता है कि एक स्टॉप लॉस हमेशा होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तो आप डेली चार्ट में या इन लेवलों को जैसे ब्रेक किया सोलह सौ निन्यानवे को, मैंने बोला भी था कि यहाँ पर जैसे स्टॉप ब्रेकआउट आया था तब मैंने कहा था कि क्लोजिंग का वेट कर लीजिए, अभी वीकली क्लोजिंग का वेट कर लीजिए, क्योंकि वीकली क्लोजिंग एक ज़्यादा क्लैरिटी देती है कंपैरेटिवली डेली चार्ट में। डेली चार्ट में कई बार ब्रेकआउट आ जाते हैं, ब्रेकआउट फेल भी हो जाते हैं, लेकिन कंपैरेटिवली अगर डेली वीकली चार्ट में अगर ब्रेकआउट होता है तो वो ज़्यादा सस्टेनेबल होता है कंपैरेटिवली। ऐसा मेरा पर्सपेक्टिव है, आपका पर्सपेक्टिव अलग भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिलहाल अडानी ग्रीन में क्या चल रहा है, इसी अडानी ग्रीन में क्या चल रहा है, तो अभी भी स्टॉक बिल्कुल अपने सपोर्ट से पलटता पलटने की कोशिश कर रहा है। इसको एक रिवर्सल का साइन अभी मत मानिए, क्योंकि जब तक कोई इनसाइड बार का ब्रेकआउट ना आ जाए, डबल बॉटम का ब्रेकआउट ना आ जाए, तब तक एक रिवर्सल का साइन मत मानिए, क्योंकि अभी भी कंपनी काफ़ी लेवरेज्ड है। स्टॉक भी ऑलरेडी 157 पर अभी भी ट्रेड कर रहा है। आर ओ सी आर ओ ई उतने अट्रैक्टिव नहीं, आर ओ ई डेफिनेटली अट्रैक्टिव है क्योंकि बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दी है, लेकिन आर ओ सी जो एक मेन चीज़ होती है, अगर ये अट्रैक्टिव है, ये भी अट्रैक्टिव नहीं है तब भी चल जाएगा, लेकिन आर ओ सी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होना चाहिए रिटर्न। और, और इंडस्ट्री पी देखा जाए तो 21 का ही है, जबकि स्टॉक भी अभी भी काफ़ी ज़्यादा लेवरेज स्टॉक है। और स्टॉक के लिए कंसर्न का इशू बेसिकली डेट है, क्योंकि अगर डेट की बात की जाए तो कंपनी पर अभी भी बावन हज़ार करोड़ का डेट है, और जबकि डेट टू इक्विटी देखेंगे तो आप 7.70 का है और कंपनी की प्लेजिंग भी है 4.36 का, फ्री कैश फ्लो भी नेगेटिव में है। तो फंडामेंटली तो नहीं है, लेकिन फिर भी कंपनी प्रॉफिट जनरेट करती है, बस यही एक अच्छा साइन है। और इस बार भी कंपनी का प्रॉफिट देखा जाए तो अच्छा है, 49 करोड़ से बढ़कर के 103 करोड़ हो गया है। तो ये भी एक अच्छा साइन है कि प्रॉफिट कंटिन्यूअसली जनरेट कर रही है कंपनी। अगर दिसंबर में देखा जाए तो 41 करोड़ से बढ़ के 49 हुआ था, फिर 49 से बढ़कर के 103 करोड़ तक हो चुका है। लेकिन अब इतनी गिरावट आ चुकी है, किन लेवलों तक आ सकती है गिरावट तो देख लीजिए, stock market में किसी भी लेवल तक गिरावट आ सकती है, कोई नहीं कह सकता कहाँ तक आएगी। अभी तो ये बस एक फॉलिंग नाइफ है, कहाँ जा कर के रुकेगा नोबडी नोज। और जिन लोगों को लॉस हो रहा है कुछ नहीं कर सकते भाई अब, क्योंकि अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया होता तो स्टॉप लॉस हिट हो गया होता, एक बड़े लॉस से बच सकते थे। अगर नहीं लगाया है तो ऑलरेडी डैमेज हो चुका है। अब स्टॉक सपोर्ट के अब बिल्कुल नियर है। ये बहुत तीनों स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। एक पाँच सौ बावन, सॉरी पाँच सौ बहत्तर रुपये का है, जो, जो कि स्टॉक लगभग वहीं से पलटने की कोशिश कर रहा है। अगला सपोर्ट निकल के आएगा चार सौ अड़सठ रुपये का और फिर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तीन सौ बीस रुपये का। मुझे लगता है कि स्टॉक को चार सौ तिहत्तर और ये जो लेवल है पाँच सौ सत्तावन या साढ़े पाँच सौ रुपये का, इन लेवलों पर एक सपोर्ट तो दिखाने चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक 52 वीक्स के भी जो वीकली एक्सपोनेंशियल है उनके भी नीचे काफ़ी नीचे जा चुका है, तो डैमेज तो ऑलरेडी कर चुका है। लेकिन अब स्टॉक भागेगा नहीं उस तरीके से कि आप सोचोगे कि अभी तीन चार महीने में स्टॉक अठारह सौ रुपये के टच कर जाए, तो नहीं, टाइम लगेगा डेफिनेटली। कंपनी अच्छी है, ग्रीन एनर्जी में बहुत अच्छा काम कर रही है, फ्यूचर है, फ्यूचरिस्टिक है। आपको लगभग तीन से चार साल अगर किसी कोई यहाँ जा कर के, कई लोग तो अट्ठाईस सौ रुपये तक के लेवलों पे भी फंसे हुए हैं, तो क्या कर सकते हैं भाई, मनी तो ऑलरेडी इरोड हो चुका है और इरोजन तो ऑलमोस्ट बुरी तरीके से हो चुका है, तो अब कुछ नहीं कर सकते। फिलहाल बस यही है कि एक एवरेज कर सकते हैं, लेकिन इतने गिरते हुए स्टॉक में एवरेज करना भी कोई अकलमंदी का काम नहीं होता है। न कभी इतने बड़े एवरेज नहीं करने चाहिए कि अट्ठाईस रुपये में आप एवरेज करके कितना ला पाओगे। तो ऐसे स्टॉकों को फिर छोड़ देना चाहिए भाई, अब जो होगा सो देखा जाएगा। सात आठ साल में या पाँच साल में वापस रिकवरी आ जाए तब जा कर के रिकवर कर ले, या फिर वहाँ से कोई एक बड़ी खरीदारी आ जाए, फंडामेंटली सुधार हो जाए, कुछ बड़ा हो जाए, तो बस यही कर सकते हैं। फिलहाल तो जो डैमेज हो चुका है ऑलरेडी डन है, अब बस होप फॉर द बेस्ट. तो अडानी ग्रीन में फिलहाल इतना ही। अगर आपको किसी स्टॉक में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियोस में। Hope for the best.